अमेरिकी कृषि विभाग यूएसडीए ने शुक्रवार को चीन को दो लाख सत्तानवे हजार मीट्रिक टन अमेरिकी सोयाबीन बेचने की पुष्टि की। यह 15 दिसंबर के बाद से चीन को सोयाबीन की बिक्री की पहली रिपोर्ट है और 19 दिसंबर के बाद यूएसडीए की दैनिक रिपोर्टिंग प्रणाली के तहत पहली रिपोर्ट है। यह घोषणा अमेरिकी कृषि सचिव टॉम विलसैक और चीन के कृषि और ग्रामीण मामलों के मंत्री तांग रेंजियन के बीच गुरुवार को एक बैठक के बाद हुई। सोयाबीन वायदा में गिरावट आई है। Chicago board of trade CBOT के सोयाबीन वायदा में साल की शुरुआत से 6 परसेंट की गिरावट आई है। बेंचमार्क कॉन्ट्रैक्ट इस सप्ताह की शुरुआत में गिरकर बारह दशमलव शून्य एक डॉलर प्रति बुशल पर आ गया था, लेकिन शुक्रवार को इसमें कुछ स्थिरीकरण देखा गया। वायदा में गिरावट का श्रेय आंशिक रूप से ब्राजील में फसल के मौसम में सुधार को दिया जाता है, जो सोयाबीन का प्रमुख वैश्विक उत्पादक और निर्यातक है। सूखे की अवधि के बाद मौसम में सुधार हुआ है, हालांकि ब्राजील के उत्पादन को लेकर अभी भी अनिश्चितता बनी हुई है। विश्लेषकों और निर्यातकों के अनुसार ब्राजील के निर्यातक सोयाबीन की एक बड़ी मात्रा को बाजार में छोड़ने के लिए तैयार हैं, क्योंकि फसल आगे बढ़ती है, फरवरी के लिए शिपमेंट की पेशकश करते हैं और बाद में अमेरिकी सोयाबीन की तुलना में काफी कम कीमतों पर। 12 जनवरी को यूएसडीए ने यूएस 2023 बटा चौबीस सोयाबीन उत्पादन स्टॉक समाप्त करने और 1 दिसंबर के भंडार के लिए अनुमान प्रदान किए, जो सभी व्यापार अपेक्षाओं को पार कर गए, जिससे आपूर्ति संबंधी चिंताओं को कम किया गया। 1 सितंबर से शुरू होने वाले 2023 बटा चौबीस विपणन वर्ष के लिए चीन ने 20.2 मिलियन मीट्रिक टन अमेरिकी सोयाबीन बुक किया है, जो एक साल पहले इसी अवधि के दौरान 27.2 मिलियन टन से कम है। यूएसडीए ने अनुमान लगाया है कि 2023 बटा चौबीस की अवधि के लिए चीन का वैश्विक सोयाबीन आयात 102 मिलियन टन तक पहुंच जाएगा, जो 2022 बटा तेईस में 100.85 मिलियन से अधिक है। हालांकि चीन के हॉग सेक्टर में हालिया गिरावट से पहली तिमाही में चीनी सोयाबीन के आयात में कमी आ सकती है, जो संभावित रूप से चार साल के निचले स्तर पर आ सकती है। Bureau report, Market Times TV.